वेल्कम टू एवरिटिंग गुजराती चैनल हवे गुजराती चैनल नू मेजिक लर्निंग गुजराती चैनल छे गुजराती सिख्वा माटे आपने सव थी पहला तो बारा खडी एटले के आलफाबेट सिख्वा जरूरी छे पच्छी आपने तेने केवी रीते जोडवा औने जोडी ने पच्छी आपने तेने शब्दो बनावी शक्ये शब्दो एटले वर्ड्स तो अलफाबेट ने जोडी ने वर्ड्स बने छे अने तेना पच्छी आपने धीरे धीरे ए शब्दोने वापरी अने वाक्य बनाविए वाक्य एटले सेंटन्स तो आपने ना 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 सेंटन्स बनावी सक्ये एना बाद आपने ए शब्दोना अर्थ एटले के एना मीनिंग जानिए तो मीनिंग जानवा पच्छी आपने वाक नू भाशान तर एटले के ट्रांसलेशन करी सक्ये, तो सवती पेला बाराखडी आने नंबर्स गुजराती मा सिख्वा जरूरी छे, त्यार पछी आपने थोड़ु थोड़ु वाँचता आने लखता सिख्ये सू. To learn Gujarati, first of all, we need to learn alphabets. That is called Barakari in Gujarati. Once you know alphabets, then try to, how to join them. By joining them, we can make words. After that, using that word, we can make sentences. Once you know the meaning of the words, you can translate the whole sentence in Gujarati. So, it's very easy if you go step by step. So, we are going to learn Gujarati step by step and enjoy the lessons. So, this is the Barakari book and I'm going to show you in the next video. How to write Barakari and how to read it and how to recognize. Thank you. See you later.